ब्रिटेन में क्यों फूटा जनता का गुस्ता? कटगरे में क्यों है महिलाओं के सुरक्षा? कॉल है सारा एवर्ड? लंदन की पुलिस प्रमुक क्रिसीडा डिक का क्या है संबन? नमस्कार नरुची पांडे आपका स्वागत करती हूँ दुनिया दर्बार में ब्रिटेन में बीते करी दिनों से महिला सुरक्षा को लेकर प्रधान मंत्री बॉर्स जॉन्सन की सरकार और पुलिस प्रशारसन घेरे में है वहाँ की जनता में महिला सुरक्षा को लेकर लगातार जना अक्रोष बढ़ रहा है क्या है पूरा मामला जानिये विस्ता से हमारे साथ ब्रिटेन में पिछले दिनों एक महिला की खोच के दौरान पुलिस को संदिक्द मानव अवशेश बरामद हुए थी दरसल तब ये माना जा रहा था कि इस महिला के हत्या लंदन पुलिस की एक अधिकारी ने की थी लेकिन अब इस मामले ने पूरे ब्रिटेन को चौका दिया है जिसके बाद से महिलाओं की सुरक्षा को लेकर सवाल उतने लगे है 33 साल की सारा एवर्ड तीम मार्च को साउथ लंदन में एक दोस्त के अपार्टमेंट से घर लोटते हुए गायब होगे लंदन पुलिस की प्रमुक क्रिसिडा डिक ने बुदुवार को कहा कि सारा के लापता होने की जाज करने वाले अधिकारियों ने केंट के परोसी काउंटी के एक शहर एशफोर्ड के पास वुड लेंड से जो बरामत किया वो मानव अवशेश जैसा लग रहा है मेट्रोपॉलिटेन पुलिस सर्विस की प्रमुक डिक ने कहा कि फिलहाल शुरुवाती स्तर पर हम किसी भी पहचान की पुष्टी नहीं कर सकते हैं और इसके लिए हमें अभी कुछ और समय लग सकता है तो ही ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन दे कहा है कि वो इस घटना से स्तब्ध और गहरे दुख में है उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि पूरे देश की तरह मेरी साहनु भूती भी सारा के परिवार और उसके दोस्तों के साथ है हमें इस भयानक अपरात के सभी जवाबों को जल्द से जल्द खोजना होगा और इसके लिए तेजी से काम भी करना होगा बताते कि प्रिश्रासन के ओर से एक बयान सामने आया है जिसमें ये कहा गया है कि पाल्यमेंटरी और डिप्लोमेटरिक प्रोटेक्शन कमांड के लिए काम करने वाला अधिकारी उस रात को ड्यूटी पर था ही रही जिस रात एवर्ड गायब हुई थी एवर्ड के मामले ने बड़े पैमाने पर सोशल मीडिया पर लोगों का ध्यान अपनी और खीचा है राजनेताओं से लेकर सार्वजरिक हस्तियां अपनी नाराजगी भी जता रही है बिटेल में हुई इस घटना को लेकर कई पत्रकार और हस्तियां निंदा कर रही है जिस चंसा को खत्म करने की अब जरूरत है दूसरी महिलाओं ने भी सोशल मीडिया पर यौर पीड़न और हमले के अपने अनभवों को साजा करना भी शुरू कर दिया है पुलस चीफ डिक ने आश्रासन देते हुए यहां ये कहा है कि महिला का अपरंड किया जाना और विश्व सारा के मामले को लेकर महिलाओं के सामने आने वाली चुनौतियों को उजागर करने के लिए लंदन में शनिवार को सड़कों पर जाहूरता कारेक्रम का आयोजन भी किया गया है हाली में आई सन्युक्त राश्र महिला यूके की एक रपोर्ट के मुताविक बिटेन में लगबग सभी यूवा महिलाए यौन उत्पीडन का शिकार होती है ये रिपोर्ट एक हजार से अधिक महिलाओं के सर्वे पर अधारित थे जिसमें 18-24 साल की 97 महिलाओं ने कहा कि उन्हें यौन उत्पीडन का सामना करना पड़ी वही 25 और उससे जादा उम्रे की महिलाओं में 80 फिस्दी महिलाओं ने कहा कि उन्हें सावजनिक रूप से परशान किया गया है ये तो थी आज की मुख्य कबर अब बारी आज की सुर्खियों के पहली सुर्खी, नेपाल में एक सरकारी ओफिस के बाहर प्रेशर कूकर फटने से भयंकर हाथसा हो गया है जनकारी के मताबिक घायलोने में 5 पूरश और 3 महिलाओं शामग है यहाँ सर अविवार दुपहर के समय लैंड रिवेन्यू ओफिस के फर्स्ट फ्लोर पर हुआ है दूसरी सुर्खी, मैं मान दिन बदिन हालात बेकाबू हो रहे है अब मैं आमार की जद्दा द्वारा एक चाइनिस फैक्टरी में आग लगाने के बाद वहां की सेना ने खुले आम प्रदर्शनकारियों पर गोलिया बर्सा दिन जिससे 50 प्रदर्शनकारियों की मौद भी हो गई है तीसरी और अंतम सुर्खी, पाकिस्तान में इमरान खान ने संसद में अपना विश्वासमत हासल करने के बाद एक बड़ा पैसला किया है जिसके अनुसार पाकिस्तान में कटर पंठियों द्वारा हिंदू मंदिल तोड़े जाने वाले सभी आरोपियों को बहां रह रहे हिंदूों ने माप करने का पैसला किया है इस समझोते पे इमरान की पार्थी के वधायक और कई प्रभावशाली मुस्लिम ने थाओं के शामिल होने से सवार भी उठ रही है ये कि हिंदू की दर्या दिली है या उनकी मजबूरी लाल के इस रिपोर्ट में इतना है फिर जुड़ूंगी आपके साथ वश्रू की ताज़ा तरीन खबरों को लेकर बस आप जुड़ी रही हमारे चैनल मीडिया दर्बार के साथ भन्निवाद